चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन नहीं, इसे दबाओ, जल्दी दबाओ जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी भी दबा देना, ठीक है।
जय हिंद साथियों, मैं आपका साथी राम सिंह। मैं कुछ चीज़ें बताना चाहता हूँ जो मतलब नक्शा से पीड़ित हैं, उन लोगों को पता होना चाहिए। जो सिटी पार्क जयपुर में दो मार्च को मीटिंग हुई थी, उसमें कमेटी का निर्माण हो गया था। उस कमेटी के नाम से पैन कार्ड जनरेट हो गया है और उस कमेटी का नाम रखा गया है लोक नव निर्माण जन समिति। मैं नाम एक बार फिर रिपीट करता हूँ, लोक नव निर्माण जन समिति। इस नाम की महिमा इस प्रकार से है। लोक का मतलब है जनता, नव का मतलब है नया, निर्माण का मतलब है विकास, जन का मतलब है समूह। तो हमारी कमेटी के नाम की महिमा ये है। इस कमेटी के अध्यक्ष का पद सुशोभित किया है कैप्टन श्री रुगाराम जी साहब ने, और इस कमेटी के कोषाध्यक्ष का पद सुशोभित किया है श्री जितेंद्र सिंह जी बना जी ने। और दोस्तों, जो पलनावा के अंदर एक शुरू में मुहिम छेड़ी थी, एक वृक्ष लगाया था, उस पौधे को लगाने वाले थे श्री कैप्टन गोकुल चंद साहब जी, ओम प्रकाश साहब जी। आज वो हमारा पौधा, उसको कुछ लोगों ने उस टाइम में कुचलने की कोशिश की, हमारे साथियों ने कुचलने की कोशिश की थी। कुचले हुए पौधे को सिंचित किया था हमारे भाई नरेश काजला जी ने, और आज वो वृक्ष एक वटवृक्ष बन गया है। इतना बड़ा वटवृक्ष बन गया है कि उसकी इतनी शाखाएं हो गई, मतलब सैकड़ों शाखाएं निकल चुकी है, और शाखाएं निकल के उनसे भी लताएं नीचे की तरफ जमीन तक वापस पहुंच चुकी है। मतलब हर शाखा को अब सारा लताओं के सारे सहारा मिल गया है। जैसे what what वृक्ष का मतलब बड़ का पेड़, उसमें जो टहनी से लताएं निकल निकल के ज़मीन में जाती हैं, उनसे उनको सपोर्ट मिल जाता है, एक नया पौधा अंकुरित हो जाता है। उसी तरह से एक विशाल वट वृक्ष बन गया है। जब इसकी लताएं बनी थी फर्स्ट में, तो ये समिति के मेंबर बने थे, और आज हर एक व्यक्ति जो नक्शा से पीड़ित है पूरे भारत देश से, वो इसकी शाखाएं बन चुकी हैं, और इन शाखाओं को सहारा दिया है हमारे पुलिस डिपार्टमेंट ने और अधिकारियों ने।
और उनने हर तरफ से हमारी मदद की है। उनके जन, उनका मानना था कि हमारे अगर सैनिक सुरक्षित नहीं हैं तो हमारा देश सुरक्षित नहीं है, और इन अगर सैनिकों को ऐसे ही लूटते रहे तो आगे भी बहुत सारे मतलब डिमोराल हो जाएगा सैनिकों का और हम भी सेफ नहीं रहेंगे। तो उनने हमारे समिति के जब मिले थे दो दिन पहले डीजीपी साहब से, आईजी साहब से, डीआईजी साहब से, एसपी साहब से, तो राजस्थान जयपुर के आईजी साहब ने उस दिन बताया था कि कमेटी के मेंबरों ने उनके सामने एक प्रॉब्लम खड़ी की थी कि साहब हमारे बंदे जो दूर, जो ऑन ड्यूटी वाले हैं आर्मी पर्सन, वो अब भी दूर दराज में ऐसी जगह हैं जहाँ ना तो पुलिस थाना है नियर में, ना कोई कोर्ट है, ना ही कोई ऑनलाइन का सिस्टम है, ना वहाँ पे नेटवर्क की इतनी फैसिलिटी है। तो साहब वो अब भी अपनी एफआईआर वगैरह वहाँ से नहीं कर सकते। जैसे मान लो कि जे के हो गया, मणिपुर साइड हो गया, चाइना बॉर्डर हो गया, उन बॉर्डरों पे वो आज चीज़, आज भी वो फैसिलिटी इतनी नहीं है और वो हमारे भाई पीड़ित हो चुके हैं, क्योंकि एक पीड़ित करने वाला भी एक फौजी है, एक्स सर्विसमैन है, रिटायर फौजी है, सुभाष बिजानिया। तो उनने उस दिन वादा किया था कि हम आपको एक जल्दी ही हेल्पलाइन, हेल्पलाइन नंबर देंगे ताकि वो भाई उस पर काम कर सकें। तो डीआईजी साहब ने हेल्पलाइन नंबर जारी कर दिया है। उनने दो हेल्पलाइन हमारे को दी हैं। पहली हेल्पलाइन नंबर है लैंडलाइन नंबर, उसका नंबर है zero one four one double two zero nine seven six five. मैं एक बार फिर रिपीट करता हूँ, जीरो एक चार एक दो दो जीरो नौ सात छः पाँच। तो आप इस लैंडलाइन नंबर पे आप कॉल करके अपनी एफआईआर दर्ज करा सकते हैं जो हमारे ऑन ड्यूटी वाले भाई हैं। दूसरा, उनने एक व्हाट्सअप नंबर दिया है। व्हाट्सअप नंबर है eight seven six four eight six nine zero four nine. मैं एक बार फिर रिपीट करता हूँ, आठ सात छः चार आठ छः नौ जीरो चार नौ। ये व्हाट्सअप नंबर है। आप इस व्हाट्सअप पे नंबर पे अपनी पूरी कंप्लेंट दर्ज करके उसको भेज सकते हो और वो आपकी एफआईआर मानी जाएगी ऑन ड्यूटी वालों की। ऑन ड्यूटी वालों के साथ में उन हमने एक चीज़ और रखी थी, कुछ ऐसे डिपार्टमेंट हैं जो आर्मी से रिलेटेड हैं, आर्मी के साथ में वर्कआउट करते हैं, तो उनने उसके लिए भी यही कहा है कि वो लोग भी इस पे काम कर सकते हैं और उनकी एफआईआर हम यहाँ पर रजिस्टर में मेंटेन कर देंगे। और नेक्सा का जब रिकवरी होगा तो उन भाइयों को भी उस चीज़ का फ़ायदा मिले, क्योंकि एफआईआर एक ऐसी चीज़ है वो मतलब एक पर्सनल व्यक्ति को करानी पड़ती है, इंडिविजुअल होके करानी पड़ती है। तो आप जब अपना इंडिविजुअल ये डाटा इस पे भेज दोगे तो ये आपके इंडिविजुअल नाम से ये एफआईआर दर्ज हो जाएगी और इसका आपको जब रिकवरी आएगी तो उससे फ़ायदा मिल जाएगा। तो आप ये दोनों नंबर मैं ग्रुपों में वैसे भी डाल दूंगा, तो आप इन दोनों नंबरों पे या तो कॉल करके रिपोर्ट दर्ज कराएं, सबसे बेस्ट रहेगा व्हाट्सएप पे आप मैसेज करके, क्योंकि आपके पास उसका स्क्रीनशॉट मिल जाएगा, एक प्रूफ आप खुद भी निकाल सकते हो, उसका प्रिंट आउट ले सकते हो, व्हाट्सएप पे भेजते हो तो। अगर हेल्प लैंडलाइन नंबर पे आप कराते हो तो आपको उसकी वॉइस रिकॉर्डिंग करनी पड़ेगी, उसके बाद में आप उस वॉइस रिकॉर्डिंग को किसी हार्डवेयर में फीड कर लेना, जैसे सीडी हो गया, पेन ड्राइव हो गया, या मोबाइल में आप सेव कर सकते हो उसको। तो ये दोनों काम अभी तक जिस भाई ने एफआईआर नहीं की है, हमारा कमेटी का, उस पूरी कमेटी का यही निवेदन है उनसे कि वो अपनी एफआईआर करें। आपने अपनी मेहनत का, कमाई का पैसा लगाया है, इसमें कोई दो नंबर नहीं किया आपने। हम फौजी भाई हैं, अपनी मेहनत की कमाई है। ये पुलिस डिपार्टमेंट को पता है, सरकार को भी पता है कि फौजी की कितनी मेहनत की कमाई किस प्रकार से आती है। इसीलिए हमारा प्रशासन ने पूरा साथ दिया है। उनकी एक एक चीज़ खगाली जा रही है। मैंने उस दिन फर्स्ट में भी एक वॉइस छोड़ा था, तब यही बोला था कि ये हमारे को धोलेरा का विजिट कराए हैं, हम मिलके सब इनको पूरा हिंदुस्तान का विजिट कराएंगे और ये होके रहेगा सर। प्रशासन हमारी साथ है पूरा, हर डिपार्टमेंट हमारी साथ है, सरकार हमारी साथ है। हम कमज़ोर पड़ते जा रहे हैं, हम खुद कमज़ोर होते जा रहे हैं, इंडिविजुअल कमज़ोर होते जा रहे हैं। हम अपनी एफआईआर करने से संकोच कर रहे हैं, हम अपना पैसा खो के भी कुछ लोग ये सोच रहे हैं कि हमारी इज्जत कम हो जाएगी। तुम्हारी इज्जत कम नहीं हो जाएगी साथियों, तुम्हारी इज्जत बढ़ रही है। तुम उस क्राइम को ऐसे मोड़ पे ला दोगे कि आगे से ऐसा क्राइम कोई करने की सोचेगा नहीं। और प्रशासन और सरकारें भी यही चाह रही कि हम इन चीज़ों पे ऐसा बैन करें कि आगे कोई करे ना, हमारे फौजियों को, हमारे सरकारी कर्मचारियों को, जो भी सरकारी डिपार्टमेंट किसी भी एनीवे, उनकी तरफ कोई दोबारा ये मुहिम ना छेड़े, उनको कोई लूटने की कोशिश ना करे। तो आप इसमें अपना सहयोग दें, अपनी एफआईआर करें। दूसरी बात, धरना है। धरना इसलिए दिया गया है कि प्रशासन अभी काम कर रहा है, पूरा काम कंप्लीट नहीं हुआ। उनकी आप रोज़ाना न्यूज़ में देख रहे हो कि कुछ ना कुछ नई चीज़ें आ रही हैं और अभी आएगी। लगभग मेरा मानना है तीस से पैंतालीस दिन में प्रशासन पूरा वर्कआउट करके एक जो एसओजी ने कमेटी बनाई है उसकी एक फ़ाइल तैयार हो जाएगी कि इनने कितना क्या फ्रॉड किया है, कौन कौन लोग उसमें शामिल हैं, वो लोग भी गिरफ्तार हो जाएंगे। प्रशासन उस चीज़ के लिए भी पूरी कोशिश कर रहा है, दिन रात मेहनत कर रहा है। पुलिस जान लगा रखी है पूरी अपनी। आपको नहीं पता है, हम लोगों को नहीं पता, पता नहीं उनके कर्मचारी अधिकारी कहाँ कहाँ काम कर रहे हैं, कौन कौन से स्टेट में जाके काम कर रहे हैं उस काम के लिए, और उनकी गिरफ्तारियाँ होंगी। जो उनसे रिलेटेड हैं, जो भी है, वो भी उस शिकंजे में प्रॉपर आएंगे और उनकी भी गिरफ्तारियाँ होंगी। आप इस चीज़ से निश्चिंत रहें, क्योंकि इसकी कमांड संभाली है आईजी साहब ने और डीजीपी साहब ने खुद इस पे मॉनिटरिंग कर रहे हैं हर चीज़ का। तो आप इस चीज़ से तो निश्चिंत रहें कि प्रशासन में कहीं कुछ ऐसा नहीं होगा। डीजीपी साहब खुद इसकी कमांड संभाले हुए हैं, ट्वेंटी फोर आवर्स इस पर नज़र है उनकी। तो आप इस चीज़ से निश्चिंत रहें। प्रशासन अपना पूरा काम कर रहा है, जी जान से काम कर रहा है। सरकार हमारा जब भी काम करेगी, जब प्रशासन पूरी रिपोर्ट बना के पुटअप कर देगी, तब सरकार का काम स्टार्ट होता है। सरकार का काम क्या है, जैसे उनको जिनकी जितनी भी प्रॉपर्टी है उस प्रॉपर्टी को प्रशासन सीज कर रहेगा। प्रशासन सीज करने के बाद में सरकार के पास भेज देगा उस फाइल को। सरकार उसको क्या करेगा, नीलामी छुड़ाएगा। उसका टाइम पीरियड से नीलामी होंगी और नीलामी होने के बाद में जितना अमाउंट आएगा, जो जितने लोगों का पैसा लगा है वो इनके अकाउंटों में भी पैसा है। आप ये मत सोचिए इनके अकाउंट खाली हैं, इनके अकाउंटों में करोड़ों रुपए पड़ा है आज की तारीख में भी। वो पैसा प्लस जो नीलामी में पैसा जाएगा वो पूरा पैसा इकट्ठा करके जो पीड़ित लोग हैं जिनका जो अमाउंट है वो अमाउंट पहले रिकवरी किया जाएगा, दिया जाएगा उनको। उसके बाद में जो पैसा बचेगा वो सरकारी कोष में जाएगा। तो आपका पैसा अब भी सेफ है। आप कुछ लोग ये बोलते हैं हमने केस में दिया है, प्रशासन ने उनका ऐप वापस रिकवरी कर लिया है, अपना पूरा डाटा ले लिया है। सुदेश मिल नहीं मिला तो कोई बात नहीं, प्रशासन के पास ऐसे आले हैं कि वो कुछ भी कहीं से रिकवरी कर सकता है। और उनने एसपी साहब ने स्वयं बोला है पूरी कमेटी के मेंबरों से कि आपका रिकवरी वापस हो चुका है, तो किसी को डरने की चीज़ नहीं है, चाहे वो केस में दे, चाहे आरजीएस में दे, चाहे पेमेंट या किसी वैलेट के थ्रू करे, किसी को भी संकोच करने की ज़रूरत नहीं है, ना ही किसी को डर है इस चीज़ का कि मेरा पैसा चला गया। आपका पैसा कहीं नहीं गया, आपका पैसा सेफ है और प्रॉपर्टी आपके पैसे से डेढ़ गुना ज़्यादा है उनके पास में। जो आपका पैसा अमाउंट बचा उससे डेढ़ गुना उनके पास में आज भी प्रॉपर्टी है, उसके बाद भी पैसा बचेगा और वो पैसा राज्य गवर्नमेंट में जाएगा। ये वही मैंने उस दिन भी बोला था कि इनके हाथ में कटोरा ही आएगा, अब इनके हाथ में वो कटोरा ही आएगा और देके रहेंगे अपन, सब प्रयास कर रहे हैं सभी लोग। तो आप इसमें सबसे एक महत्वपूर्ण है धरने वाली चीज़। अब इसमें आप धरने में ज़्यादा से ज़्यादा करें, जैसे ऑफिसर ने बताया, बिल्कुल सही मैसेज डाला कि इतना इतना स्केल होना चाहिए। उनने बिल्कुल ये एक्यूरेट कैलकुलेशन निकाला है, किस प्रकार से निकाला है भैया नियर वाले सीकर, चूरू, झुंझुनू ये लोग हैं। जयपुर वाले तो पूरे इसमें ऑलरेडी काम कर ही रहे हैं, क्योंकि जयपुर का तो ये स्थान रहेगा नियर में, तो जयपुर वालों को तो काम करना ही करना पड़ेगा। प्लस इन स्टेटों डिस्ट्रिक्टों से इतने इतने लोग एवरी डे दो दिन के लिए आ सकते हैं। और क्यों रीज़न दूसरा ये है कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा पीड़ित भी इन्हीं डिस्ट्रिक्टों से हैं, झुंझुनू, सीकर, चूरू सबसे ज़्यादा। तो इतनी पंद्रह आदमी उनके लिए, दस आदमी ये कोई ज़्यादा नहीं है। सबसे बात उनका खर्चा कम होता, नियर में है, जयपुर के बिल्कुल टचिंग में है वो लोग, तो उनका किराया आने जाने का खर्चा थोड़ा कम होता है। इन चीज़ों को ध्यान में रख के ऑफिसर ने ये बिल्कुल एक्यूरेट निकाला है कि इतने इतने बंदे आ सकते हैं। अब वो मैनेजमेंट डिस्ट्रिक्ट वाइज आपको करना है कि भाई कौन किस तारीख को जाएगा, और दो या तीन दिन रुकना कोई बड़ी भारी चीज़ नहीं है इसमें। हम खुद हफ्ते हफ्ते तक बैठे हैं, जो दूर से ग्वालियर से आए हुए हैं, तेलंगाना से आए हुए हैं, उड़ीसा से आए हुए हैं, कहाँ कहाँ से नहीं आए हुए हैं यहाँ पे बंदे। उनने बिल्कुल एक्यूरेसी बिल्कुल ठीक निकाली, पचास आदमी यहाँ लोकल वाले हो जाएंगे और पचास आदमी ये हो जाएंगे, तो सौ आदमी एवरीडे धरने में रह जाएंगे। तो सौ आदमी होना भी चाहिए, क्योंकि प्रशासन को ये ना लगे कि पीड़ित लोग बहुत कम हैं। इस चीज़ का प्रशासन को भी पता है हमारा कि भाई ये रूट रोटेटेड होंगे, भाई सौ आदमी आ जाएं तो वो दो दिन बाद में जाएंगे, प्रशासन को भी पता है। लेकिन कंटिन्यू रखना इसलिए ज़रूरी है कि सरकार जल्दी काम करे। जैसे ही प्रशासन अपना काम ख़त्म करे उसके साथ ही सरकार अपना काम जारी करे।
और हमारे माननीय सैनिक कल्याण मंत्री जी हमारे साथ हैं, उनने हमारा पूरा काम संभाल रखा है। उनने पूरा आश्वासन के साथ, आश्वासन के साथ नहीं, अपनी निष्ठा के साथ में पूरा करते हुए किया है और कर रहे हैं। उनने जब ये भी कहा है कि जब भी आपको कोई ज़रूरत पड़े मुझे कभी भी कॉल कर सकते हो आप मेरे नंबर पे, किसी भी टाइम। कमेटी अध्यक्ष साहब को नंबर दे के गए हैं अपना, सब चीज़ें। अब दोस्तों इतना तो देखो, थोड़ा कष्ट तो हमारे को उठाना पड़ेगा। वो मैनेजमेंट भी करेंगे हम कि जैसे पंद्रह दस आदमी आते हैं सीकर, चूरू, झुंझुनू से, उनके लिए एक हम व्हीकल भी दे सकते हैं कि भाई एक दिन छोड़ने चली जाए, उसी दिन वो पहले लेके आ जाए, फिर इनको छोड़ने चली जाए, वही गाड़ी उनको वापस लेके चली जाए। हम ऐसी भी व्यवस्था करने की सोच रहे हैं, कमेटी से बात कर रहे हैं कि एक व्हीकल हो जाए जो तीन दिन में, तीन दिन के बाद में उधर से उन बंदों को लेके आ जाए दोनों तीनों डिस्ट्रिक्टों से, और इन बंदों को लेके चली जाए, तो वो कोशिश भी करेंगे। देखो दिल्ली वगैरह दूर पड़ती है, उधर से दो आदमी के लिए गाड़ी नहीं हो सकती, लेकिन चूरू, झुंझुनू, सीकर, इन तीनों डिस्ट्रिक्टों के लिए हम एक लाइट व्हीकल कर सकते हैं, मिनी बस कर सकते हैं, ताकि एक ही बस से आ जाएं और वो बंदे यहाँ रुक जाएं और ये बंदे जो तीन दिन से रुके हैं वो वापस चले जाएं। ऐसा हम कर सकते हैं और करेंगे। तो दोस्तों मेरा कहना है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इस धरने में पधारें और अपना जो मकसद है वो हासिल करके रहें। तो मैं इतना ही कह के, और ये जिसकी भाई की अभी भी एफआईआर नहीं हुई वो व्हाट्सअप नंबर पे भेज के ऑनलाइन कोर्ट में जाके कैसे भी अपनी एफआईआर दर्ज करें, ये मेरा आपसे प्रार्थना है। तो इतना कह के साथ ही मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। किसी को और भी दिक्कत आती है तो किसी भी कमेटी मेंबर को कॉल कर सकता है किसी भी टाइम, किसी भी कमेटी मेंबर को, एनी वे, जिसका भी कमेटी मेंबर का नंबर आपके पास है वो नंबर हमने डाल रखा है ग्रुप में, किसी से भी बात कर सकता है, वो आपको पक्का रिस्पॉन्स देगा उस बात का। पता नहीं होगा तो हम पता करके बताएंगे कहीं से भी उसका कि कैसे क्या होगा। तो आप निसंकोच रहें, निडर रहें और अपना काम आके करें। धरने को हमारे को बनाना, बनाए रखना पड़ेगा। धरना उठ गया तो ये मान लो कि हमारा पैसा भी गया। सरकार एक फौजियों के नाते हमारा पूरा सहयोग कर रही है, तो इन फौजी भाइयों का भी ये फर्ज बनता है कि इस धरने को कायम रखें। इससे हमारा फ़ायदा ये, अभी तक ढाई सौ कंपनियां राज्य राज्य गवर्नमेंट के पास पड़ी हैं जो फ्रॉड के मामले में पड़ी हैं, किसी की सुनवाई नहीं हुई है। चिरंजीवी देख लो, कई बहुत सारी पड़ी हैं, लेकिन इसमें फौजी होने के नाते, एक्स सर्विसमैन होने के नाते, सरकारी कर्मचारी होने के नाते और किसान भाई होने के नाते प्रशासन और सरकार दोनों तहे दिल से काम कर रही है इसमें।
और इसका आपको वो ढाई सौ कंपनियां खाते में पड़ी रह जाएगी, लेकिन आपको रिजल्ट देगी। उन कंपनियों में क्या है कि नफरी ज़्यादा है, पैसे लगाने वाले ज़्यादा हैं और अमाउंट कम है। हमारे में उल्टा उसके विपरीत है, हमारी संख्या बल कम है प्लस अमाउंट ज़्यादा है। कारण जिसने भी लगाया वो उसने पूरी ज़िंदगी भर की कमाई लगाई, साथ में आने वाले बीस साल का जो जितना लोन था, जितना ले सकता था वो लोन लेके भी उसने पूरा लगा दिया इसमें, आने वाली बीस साल की कमाई भी लगा दी उसने। इसलिए गवर्नमेंट इस पर ज़्यादा संज्ञान ले रही है। तो साथियों, अब इतना तो आपको करना ही पड़ेगा कि धरने को बरकरार बनाए रखें, शांतिपूर्वक धरने को रखें, कोई भी गलत कदम ना उठाएं, शांति से धरने को बनाए रखें और धरने में ज़्यादा से ज़्यादा लोग पहुँचे।
अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ सूर्य नमस्कार करो या फिर अनुलोम विलोम, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे बच्चों को गाली सिखानी है।